अगर आप जिस दिन मरने वाल है उसकी date आपको मिल गए तो आपके life में क्या changes करोगे आप क्या करोगे इसी एक interesting concept के साथ आज की movie आती है The Brand New Testament ये एक French movie है उसके MD rating 7.1 है इस movie में God की बेटी उनसे बदला लेना चाहती है इसलिए सब लोग जिस दिन मरने वाल है इनकी date उन्हे भीज देती है यही इस movie की storyline है तो चली directly शुरू करते है movie start होती है और ये लड़की हमसे बात करती है ये कहती है शुरुआत में क्या हुआ था ये किसी को पता नहीं है पर ये सिर्फ शुरू हो जाता है इसके बाद जो गड़बर होनी होती है वो भी होई जाती है ये Christ या God इनका जो message जो spread करते है इन लोग को apostles बोला करते है ये बोलती है कि पहले सिर्फ 12 apostles थे अब eddy ने तो सब ठीक हो चुका है ये कैसे हुआ इसकी story अब ही हमें बताने वाली है ये जो छोटी लड़के हमसे बात कर रही है इसका नाम ईया है और ये हमारा main character है ये फिर हमे के बारे में बहुत कुछ लोग जानते है पर इसकी daughter के बारे में कोई भी नहीं जानता ये daughter मैं हूँ अब जो son के बारे में हमें बताया जा रहा है ये Jesus Christ है फिर लड़के हमें कहती है कि creation होने से पहले यानि कि इसके father यानि कि God ये पहले ही बोर हो चुके थे इसलिए इसने औरत को भेज दिया Adam और इव इन दोनों का नाम उन्हें रखा है इनके बहुत सारे बच्चे हो गए इसके बाद जो population बन गए ये दूसरे से ही लड़ने लगए ये लड़की विरा में कहती है कि अब मैं आपको मेरे बारे में बताती हूँ कहती है कि वो एक apartment में रहती है य ये फिर अपनी मदर की बारे में कहती है इसकी मदर जो होती है ये हमेशा emoridery करती रहती है एक design बना थी है कुछ beautiful बना थी है फादर उसकी मदर को कभी भी consider नहीं करते जीसस क्राइस्ट यानि कि इसका ब्रदर इनके साथ नहीं रहते ये वर्ड में चले गए थे उसके बा कि फादर ने कभी भी उसके family से प्यार ने किया फादर को relax होने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए था इसलिए इसने humanity create कि लोग को बहुत सारे troubles दे दिया और इसके बाद अच्छा कुछ दिखा दिया यानि कि hope में हो हमेशा जीते रहे ये कि जो भी world में accidents होगे रहते रह लोग के life miserable बनाने के लिए इसने कुछ rules लगा दिये इस rules में हमें बताया जाता है sleep complete करने के लिए और 10 minute यही एक time होता है जब आप shower में होते तब ही फोन बचता है bread पर jam लगाते और गिरता है तो jam जहां लगा होता है वही bread गिरता है लोग के life miserable करने के लिए यह सब rules लिखे कहे थे इया को यह सब मालूम नहीं होता एक दिन अपने father के room में वो चली जाती है फादर का जो computer होता है जिससे वो यह सब करते यह वो देखती है निक जिन जब यह lunch कर रहे होते तो यह अपने father से कहती है तुम बहुत ही horrible हो तुम इस वर बहुत ही चीड़ जाते है और इसे बहुत मारते है यह फिर हमसे कहती है कि अब मैं 10 साल की हो चुकी थी यह जो अत्याचार मुझे पर हो रहे थे यह में सेहन नहीं कर पाई अब मुझे बदला लेना था इसके बाद इया उसके room में आती हुए हमें दिखती है Jesus Christ की statue चुआ होती है उसके बात करने लग जाती है Jesus Christ भी अलाइग हो जाते है उससे बात करते है यहां के Father Christ को हिट करते है क्योंकि रियल वर्ल में चला गया था इसे नहीं चाहिए था इसने वर्ल्ड चेंज कर दिया था तो यहां अब Christ से कहती है कि तुम्हारी तरह ही मुझे भी वर्ल चेंज करना है Christ से सला देता है मैंने बारा अपोस्टल्स बनाए थे तुम्हें आठरा बनाने चाहिए क्योंकि यह तुम्हारे मदर का नंबर है अगर तुम्हें आठरा बनाए तो आर एक मिरागल हो सकता है और एक तुम नया टेस्टेमन बना सकती हो टेस्टेमन जो होता है एक बुक होता है जिससे हर यूमन को चलना चाहिए तो एक नया बुक यह बनाना चाहती है अब इया को क्वेशन पढ़ता है कि जो सिक्स अपोस्टल होगे तो इन्हें कौन चूस करेगा क्रैस्ट केते है किसी भी छे लोग को तुम चून लो उन्हें तुम उनके बारे में क्वेशन बुचो और जो वो कहेंगे ये नोट कर लेना इसे ये बुक बन सकती है या कि फादर के कॉम्पेटर से रैंडम नाम वो चूस करने वाले होती है इस घर से निकलना प्रॉलम होता है तो क्रैस्ट केता है कि मैंने इस घर की वाशिंग मशिन को प्रोग्राम किया है इससे तुम रियल वर्ड में जा सकती हो तुमें 4-5 घंटे इसमें घुस कर चलते रहना है और तुम रियल वर्ड में पहुच जाओगे तो इसके बाद क्या या फिर अब निकल पड़ती है फादर के कॉम्पेटर के पास आती है वहाँ से कुछ नाम चुनती है फादर को इसे हट करना होता है तो इसके लिए उसके पास एक आइड़ आती है जो भी सब लोग वर्ड में है उन सब को मैसेज सेंट कर दीती है और उनकी डेट की जो डेट है ये भेज देती है अब हमें रियल वर्ड में जो सब लोग है इन सब को मैसेज आ चुका है ये दिखता है इन सब को वो जब मरने वाला है इसके टेट मिल चुकी है यहाँ जाते वक्ट Jesus के कह कर जाती है कि उसने क्या किया है Jesus कहता है कि आदमी जब मरने वाला है उसकी टेट उसे दिदे ना बहुत इसे ही काम है यहाँ फिर Washing Machine से Real World में आ जाती है नेक सीन में हमें दीखता है कि एक औरत को मैसेज मिला होता है कि अगले 2 मिणिट में वो बनने वाली है वो बात थम्मे होती है और वहाँ एक आयन होती है उसे लगता है electricity से शौक खा कर वो मर जाएगी इसलिए आयन वो बन कर देती है गर में का जो gas विगरा सब होता है ये सब बन कर दिये कबड के उपर एक डपा होता है इसे वो अंदर ढखेलना चाती है क्यों उसके सर पर ना पढ़ सके जब वो करना जाती है तो कबड उस पर ही पढ़ जाता है इसका मतलब है डेट का जो टाइम है कि कोई भी बदल नहीं सकता अब सब लोगों को पता है तो लोग अब कुछ भी करने लग जाते है एक लटका में दिखता है कि जो यूटूब वीडियोस बना रहा है और उसमें वो मनने के कोशिश कर रहा है उसके पास अब बहुत सारे साल जिनी के लिए है तो कुछ भी वो करेगा फिर भी वो नहीं मरेगा इसी वज़े से वो बिल्डिंग से कुदरा होता है बिल्डिंग से कुदने पर भी उसे कुछ भी नहीं होता कुछ के अपल सैड होते है तो कुछ लोग अपना पैशन फालो करने लग जाते है जब गौर्डी नियूज देखता है तो अपने कॉम्पीटर के पास आजाता है पर कॉम्पीटर अब यह स्टार्ट नहीं कर पा रहा क्योंकि इया ने इसे खराब करकर रखा है यह फिर इया को ढूर्णने लग जाता है इया अब रियर्ड वर्ड में बोच जाती है उसे भूख लगती है डस्बिन में से सैंड्विच ओ खाने लग जाती है इसे इससे बहुत ही तकलिफ होती है और एक होमलेस मैन उसे बहाँ दpokeता है ये इसे बात करने लग जाती है E.A. को जो book लिखनी है ये वो खुद नहीं लिख सकती इसे किसी की जरूरत है तो ये जो homeless man है इसे ही पूछती है ये क्या तुम लिख सकती हो केता है कि थोड़ा बात लिख सकता हो इसके बीचे वो चलने लग जाती है ये इसके आगे आगे जाता है और उसे पुछता है क्यों तुम मुझे follow कर रही हो ये इसे इसका reason बता देती है इसका जो mission है ये भी उसे explain करती है इसके बात इसके कंदे पर वो चल रही है ये हमें दिखता है जब E.A. इस world को देखती है तो कहती है कि ये paradise कितना अच्छा है ये homeless man कहता है कि ये paradise नहीं है मनने के बाद हम paradise देख सकते है ये कहती है कि मनने के बाद कुछ भी नहीं होता जो भी है ये ही है मेरा ब्रदर भी ये ही आया था ये homeless man को कहती है वो कहता है कि तुम्हार ब्रदर को ने ये इसके साथ भी हो सकता है ये वर्ल्ड सही नहीं है अब गौड इया की पीछे जाने वाला है मदर कहती है कि तुम भी वहाँ हर्ट हो सकते हो पर ये सुनने वाला नहीं ये वाशिंग मशीन में घुश जाता है अब इया का जो नेक्स मिशन है वो उसके अपॉस्टल्स को ढूड़ना है यानि कि छे लोगो को ढूड़ना है या को उनको बिलीव करवाना पड़ेगा कि ये जीजस क्राइस की डॉटर है इन सब को इसे साथ लाना है इसके बाद मिराय को लो सकता है इन्हें believe हो कि ये God की बेटी है इसलिए इनके life में इसे कुछ changes लाने है यानि कि कुछ मिरायकल इनके life में हो जाए ऐसा इसे कुछ करना है अब हमें जो six apostle है इनमें से पहली apostle introduce होती है इसका नाम email लिया होता है ये आगे थी है इसको date पता चलके कि ये कब मनने वाली है पर इसने अपने life जिने का तरीका कुछ भी नहीं बदला ये बहुत ही अच्छे लड़ी है ये अकेली रहती है इसके mother और father बहुत ही beautiful थे तो ये भी बहुत ही beautiful है जिस building में रहती है तो इस building के 12 आदमियों को इससे प्यार है building के ओरते इससे जलती है इस पर बहुत सारे लोग मरते फिर भी ये अकेली ही है जब ये छोटी थी तो station पर इसका accident हुआ था और उसका हाथ कट गया था अब Amelia से E.A. बात करते हो हमें दिखती है वो अपने आपको introduce करा थी है इसके साथ जो homeless का है इसको भी introduce करा थी है ये फिर उससे बुछती है कि तुमारे बारे में हमें कुछ बता E.A. कहती है कि मैं station पर थी मेरे पास एक आदमी आया और उसने मुझे कहा कि life skating ring की तरह है बहुत सारे आदमी यहाँ गिरी जाते है ये बात हमेशा मुझे याद रही जब मैं सुबह उठती हो तो मुझे यही बात याद आती रहती है अमेलिया कहिकर रोने लग जाती है तो ये आ कहती है कि मैं तुमारी तरह रो नी सकती पर मैं रोगों का music सुन सकती हो ये आ के पास एक power होता है हर एक आदमी की जो पस्लाइट होती है उसे सूट करने वाला music होता है ये music वो सुन सकती है अमेलिया का जो music है ये उसे बताती है वो कहती है कि आज रात जब तुम ड्रिम करोगी तब तुमारे लिए मैं एक miracle करोगी अमेलिया ड्रिम में टेबल के पास आकर बेट जाती है वो जब वहाँ थी है तब उसका जो heart टूट गया था ये ही इस music पर dance करने लग जाता है अब इसे पता है कि ईया सचमुच में God की बेटी है अब ये काम हो चुका है तो ईया अब next Apostle के पास जाती है इसका नाम John Clyde होता है ये कहती ही कि ये बहुत बड़ा एडवेंचरर था पर आचाना इसने सब कुछ एडवेंचर छोड़ दिया एक सुपर मार्केट में इसने जॉब ले ली कॉपरेट में आके बढ़ते-बढ़ते ये अच्छा सा एक analyst बन चुका था इया wonder करती है कि इसने इसा क्यों किया होगा जो homeless man होता है इससे कहता है कि life में यही होता है ये life की एक अगली reality है John Clyde अब अपने 50s से आगे निकल चुका है जब उसे पता जला कि उसकी death कब होने वाली है तब उसने अपना सब काम वगिरा सब छोड़ दिया और वो पार्क में आ गया लेक के सामने वो बैठा और वो ही वो बैठना जाता था अब वो यहाँ से हिलने वाला नहीं है इया इसके पास आती है और इससे बात करने लग जाती है जॉन गलाइड इस पर बिलिव कर पाए इसके लिए एक पंची को बुला थी है सकता है तो इस पार्क में वो क्यों चुपा हुआ है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि गौट वाशिंग मसीन से निकल कर बाहर आ चुका है बाहर आकर वो एक औरत को डरा देता है वो पेपर स्प्रे उसके आग में मार देती है बाहर आकर बारिज गिने लग जाती है यह बहुत ही भुका होता है तो यह भी डस्वीन से सैंड्विच खाने लग जाता है वहाँ कुछ लड़के आते है वो गहते है यह तुम्हारा ट्रैस नहीं है यह स्ट्रीट के गुंड़े होते है तो इससे बहुत मारते है जब यह हॉस्पिटल में आता है यह डॉक्टर से मॉर्फिन मांगता है यह भी उसे नहीं मिलता हॉस्पिटल में एक छोटा सा लड़का होता है जो जाम खा रहा होता है ये उससे चीन लेता है, हॉस्पिटल में इसके पैरेंट से इसका जगड़ा हो जाता है, उसका जाम भी उल्टा ही गिर जाता है, जो रूल्स इस नहीं बनाया है, अब इसको ही भूगदने बढ़ रहे हैं अब हमारा नेक्स्ट अपोस्टल हमें दिखाया जाता है, इसका नाम है सेक्स मेनियाक, जब ये छोटा था तो इसके लाइफ बहुत ही डिफिकल्ट थी, इसके फादर मदर और ये एक ट्रेलर पार्क में रहते थे, ये हमसे फिर बात करने लग जाता है, ये उसकी स्टोरी ब मुझी दिखी, इया उससे मिलते हुए हमें दिखती है, इया उससे पुछती है, कि आप जब छुटे होते हो, तो अब क्या होता है, ये कहता है कि आप बड़े हो जाते हो, इया कहती है, बड़े होने के बाद क्या होता है, ये कहता है, कि आप मैरिट हो जाते हो, इया फिर क्या तू married हो, वो केता है कि नहीं, यह आप impossible है, उसके पास जीने के लिए बहुत ही कम दिन बचे है, और यह अपने कर नहीं सकता, जब इसे news मिली थी, तब इसने try किया था, online license देखे थे कि लड़कियों से केसे बात कर सकता है, इसने try किया, पर यह हो नहीं पाया, इसके पा बूटी देखने लग गए, या फिर इस मेनियाग का सौंग सुनती है, कि तुम्हारा सौंग बहुत ही beautiful है, तुम्हारी voice भी बहुत ही beautiful है, तुम्हें voice artist बनना चाहिए, इस मेनियाग के जो पैसे थे, red light area में जाकर उसने सब खर्च कर दिये है, अब यह बहुत ही अच्छे bonding हो जाती है, जब यह इसको attention से देखता है, तब इसे मालूम होता है, जब यह छोटा था, जिस लटकी को उसने देखा था, यह वही लटकी है, जब यह बहार आते है, तब यह उसे अपने घर invite करता है, यह दोनों फिर अपने bed पर intimate हो जाते है, नेक सिन में हमें इया की मद जब दिखाए गई है, जो apostles की bending होती है, जिसमें सिर्फ 12 apostles होते है, उसमें अब ज़्यादा apostle आने लग चुके है, जिन भी apostles है, इया मिल रही है, वो सब इस bending में अब appear हो रहे है, नेक सिन में हमें God दिखता है, यह अब चर्च में आ चुका है, इसे खाने के लिए कुछ नह ही है, तो यहाँ खाना मिलता है, इसलिए वो यहाँ आया है, यहाँ का जो priest होता है, इससे भी इसकी नहीं जम थी, और यही भी मार खाता है, जिसस क्राइस के बारे में जब बात कर रहे होते हैं, तो यह कहता है, जो भी यह आया था, तब मेरे message को सब इसने उल्टा कर दिय यह priest की बहुत ही insert करता है, इसकी वज़े से इसने मार खाई होती है, इसके बाद हमें हमारा next apostle दिखता है, इसका नाम Francis होता है, यह एक assassin बनना जाता है, इसे हमेशा से dead से प्यार था, कोई भी मरता था, तो उसे कुछ फिलिंग महसूस नहीं होती थी, जब यह छोटा था, बहुत सारे animals को इसने मार दिया था, अब यह बड़ा हो चुका है, अब इसे पता चल चुका है कि सब लोगों का मरने का time आया हुआ है, इसे change करने के लिए कोई कुछ भी नहीं कर सकता, तो एक बड़ी सी gun buy कर लेता है, कितने भी लोग को मार सकता है, पर उसने जो किया है, यह गौड का plan है, यह अपने आपको समझा कर, वो अब यह gun buy उसने की होती है, यह पार्क में आ जाता है, और लोग को मारने वाला होता है, उसके पास यह आती है, उसका जो मिशान है, यह उसी explain करती है, उसका song भी उसे बताती है, यह इस पार्क में किसी ना किसी को तो मारन इसे कुछ भी नहीं होता, पर इसमें बहुती ज़्यादा interested हो जाता है, इसका भी पीछा करता है, इसके पीछे lift में आता है, जब एक घर बोचता है, तब इससे realize होता है, कि इसके पैर में पढ़ चुका है, इसके family भी होती है, मैं यह बच्पन से कभी feel नहीं कर पाया था, नमने family को पैर नहीं करता, निकस दिन कुछ full लेता है, और Amelia को देने के लिए जाता है, उससे कहता है, मेरी family है, पर उनसे मैंने कभी पैर नहीं किया है, मैं तुम्हारे पैर में पढ़ चुका हूँ, मैं हमेशा तुमसे पैर करूँगा, अगर तुमने मेरे full नहीं लिए, या तुम मुसे पैर नहीं करती, फिर मैं हमेशा तुमसे पैर करता रहूँगा, वो जो उसे full देता है, उस पर उसका number लिखता है, लिफ में एक आदमी होता है, तो कहता है, क्यों तुम्हें call करेगी, कोई tension मत लेना, ये घर आकर mirror में देखता है, तो अपने आपको हक कर सक है, हमें फिर बताया चाता है, कि हमेशा से बहुत ही romantic थी, fairytale love story इस तरह की चीज़े ये believe करती थी, पर अब हमें sense में दिखाए गया है, कि इसका जो पदी है, इसमें इतना interested नहीं है, इनके marriage में love नहीं बचाये, अब इनको news मिली है, कि ये मरने वाले है, तब ये असली love तुणना चाती है, एक street के लड़के के साथ intimate भी हो जाती है, पर इससे कुछ connection नहीं बन पाती है, जब इया उससे मिलने के लिए जाती है, तब इया इसका music सुनती है, ये कहती है, ये तुम्हारे music सरकस की तरह है, फिर इस सरकस देखने के लिए आते है, तब वहाँ एक पर ही आज सोने वाले होते है, homeless guys होता है, ये बहार सोता है, मार्टी ने इया से पुछती है कि ऐसा ये क्यों कर रहा है, तो इया कहती है, कि ये जेल में था, जेल से वापस आने के बाद ये कभी भी एक room में नहीं सोया, इसे हमेशा freedom चाहिए था, तो हमेशा बहार ही सोता ह जब ये आकाश को देखता है, तब ही इसे नीन आती है, अब नेकसिन में हमें देखता है कि इमेलिया फ्रांसिस को कॉल करती है, उसे भी उसकी जरूरत है, तो उसके घर उसे बुला लेती है, ये दोनों फिर intimate हो जाते है, ये दोनों city में होते है, तब उसके father यानिकी God उन लग जाती है, homeless guy को भी हाथ दे थी है, और ये दोनों पानी में चल कर नधी क्रोस कर लेते है, God भी ये ट्राय करता है, पर पानी में गिर जाता है, God की power सब उसके computer में होती है, वो कभी भी real world में नहीं जी सकता, अब next apostle हमें दिखता है, ये last apostle है, और इया को सिर्फ छे ही apostles जुनने थे, के बारे में ये हमें कहती है, कि हमेशा से sick था, इसे को जादा serious बिमारी नहीं हुई, पर ये हमेशा से बिमारी रहता था, इसका बहुत ही care करती थी, इसे हमेशा एक injection देती रहती थी, जब ये छोटा था, तब से injection उसे दे रही है, इसे इसका pancreas खराब हो ज जाना हो, या तुमें और कुछ करना हो, तुम free हो, अब करने के लिए, ये कहता है, कि मुझे लड़कियों की तरह dress up करना है, या उसे मिल थी है, और ये दोनों same age के होती है, तो इनमें भी bonding होती है, या उसे एक burger से दो burger बना कर, एक miracle करकर दिखा दिखा दिए, उसका song भी ह आइडेंटिफाय करती है, और कहती ही कि तुम्हारे ड्रीम में आज मैं और एक miracle करूंगी, ये जब ड्रीम में होता है, तब रात में इसने जो fish खाया था, इसकी soul उसे दिखती है, ये fish उसे कहता है, ये मुझे फिर से sea में जाना है, ये idea विली को अच्छा लगता है, ये decide से दूसरी country में अब उसे लेकर जाने वाले है, ये फिर विली के साथ, जो भी apostles उसके reach में होते है, इन सब को लेकर बीच में आती है, विली अपना fish सी में छोड़ देता है, बिच वार आने के बाद इन्हें realize होता है, कि बहुत सारे लोग यहाँ है, सब को बीच के पास आक पर मरना एक अच्छा idea लगता है, इन्हें यहाँ आने के बाद white और black waistband दिये जाते है, इन्हें इसका meaning समझ में नहीं आता, ये फिर discuss करते है, विली इया से पूछता है, कि तुमने तो कहा था, ये जब तुम सब से मिल जाओगी, यानि कि six apostles से मिल जाओगी, तब एक मिरा प्लेजिशन होती है, गौड का जो computer room होता है, ये साफ करने के लिए वह वहाँ चली जाती है, वहाँ जाकर जब वो computer देखती है, तब एक computer on हो जाता है, ये जब password डालती है, तब इसके लिए खुल जाता है, अब ये गौड बन चुकी है, अब बीच पर विली जो है, ये अपने डेट का वेट कर रहा है, इसके बाद हमें दिखता है, गौड को जिस plane से बुले कर जा रहे होते हैं, इस plane का engine खरा हो जाता है, ये plane टूट जाता है, इसके बाद ये plane अब इस किनारे फिर गिरने वाला होता है, अब इया और इन सब को पता जलता है, कि white band और black band इसक होता है, तब सब की जो date की date थी, वो बदल जाती है, जो countdown था, सब को पता था कि वो कब मरने वाले है, इसके date अब गायब हो चुकी है, ये जो plane उन पर गिरने वाला था, ये आचानक control में आ जाता है, इया की मदर सब लोग को बचा लेती है, हमें पता है कि इया की मदर आचा डिजाइन करती है, ये बहुत ही क्रीट ही होती है, इसके जो डिजाइन से ये आकाश पर बना देती है, सकाय को बिंग बना देती है, उस पर डिजाइन क्रीट करती है, इस वर्ल में जो global warming थी, वो खतम कर देती है, या को पता जा जाता है कि उसकी मदर है, gravity के rules बदल देती है, अब लोग कहीं भी चल सकते है, पानी के अंदर भी लोग चल सकते है, ऐसा हो कर डालती है, नेचर के जो सब rules है, इसने बदल दिये है, वो इसको better कर दिया है, गौड हमें एक washing machine के factor में काम करता हो दिखता है, एक portal वो ढूण रहा होता है, जिससे वो फिर से वाप बस घर जा सके, यह अभी भी ढूण नहीं पाता है, जो सब apostles थे, इनके life अब सही हो चुकी है, कोई भी अब मरने नहीं वाला, यही अजीब और गरी beautiful movie खतम हो जाती है, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा, मैं बह हैर कि इस प्लीज घ्हाट है, अब खत फिर के मेर को को एोगा हो पाता है, को जएल्चा जाती है, बार सर्चा रहले हैओ